प्रोब्लम यह कि हम सब जीनियस हैं। और कया प्रोब्लम है? प्रोब्लम यह कि हमें किसी की सुन्नी नहीं है। सुबा शाम Netflix चलके सपने देखने हैं लेकिन जब धो हकते घर बैठने को मिल रहा है तो हमें काम पर जाना है। प्रेजेंटेशन्स, सब्मिशन्स, रिपोर्ट्स, मार्च एंडिंग, एकॉनमी गिर जाएगी, सालो जब मीटिंग में पोन नीचे छुपा छुपा के टिक टॉक इंस्टा करते हो, तब नहीं गिरती एकॉनमी, सारी बड़ी कंपनिया कह रही है, वर्क फ्रॉम होम, लेकिन सबसे पहले उनका धंदा बंद होगा, यहां इनकी दुकानों के बाहर लाइने लगी रहे, 11 बजे तक बंद होने वाले रेस्टांस, दो-दो बजे तक खुले होएं, अरे निब्बा निब्बियो, एक-एक बाइट आइसक्रीम खाने से प्यार जरूर बढ़ जाएगा, ल उसी फोन पर गूगल करके देख लो, चाइना और इटली की न्यूस देख लो, समझ में आ जाएगा करून को स्टेस होता क्या है, जब मोदी जी बोल रहे है, ट्रम भाई साब बोल रहे है कि सोचल डिस्टेंसिंग कर लो, कुछ दिन दूर रहे लो, तो सुन लो न, इनको पाता है, डॉक्टर फॉकी दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपर्ट है वाईरोसों का, वो भी बोल रहे है कि अगर ओवर रियाक्शन भी लग रहे है न, तो भी घर बैटो, और यहां लोग ट्रेन पकड़ पकड़ के आ रहे है, जू बीच पर पाव भाजी खाने, पॉकी बैटो, और सबको बोलो, घर बैठे अपने-अपने, सोशल डिस्टिंसिंग के बारे में सबको बताते जाओ, जब तक की गवर्मेंट कोई गुड नीज नहीं बताती, इलाज बन रहे हैं, वैक्सीन स्टायल में जा चुके हैं, सब पे एक साथ आईए मुसीबत, सब एक सा अपके साथ टाइमस्पेंड करो न, मेडिटेट करो न, वीडियो कॉल करो न, हैंड वश करो न, फेस टैच्च मत करो न, फेस मास्सिोज करो न, जी अफ ब्यक को अभी मत मिलो न, नमस्ते करो न, सबसे दूर रहो ना, करो न, स्टॉप करो न